नमस्कार, आप देख रहे हैं MPTak, आपके साथ में हूँ अमित तिवारी। अहम मुद्दे को आप तक लाता हूँ, पूरी खबर आपको बताता हूँ। विधानसभा अध्यक्ष के लिए नाम फाइनल है। जी हाँ, काफी समय से इंतजार, मध्य प्रदेश में कौन बनेगा विधानसभा अध्यक्ष। तो अब इस बीच में दो नामों में से एक नाम पर सहमति बनने की बात निकलकर सामने आ रही है और ये विंध्य इलाके में जाता हुआ नजर आ रहा है विधानसभा अध्यक्ष का पद। हालाँकि उपाध्यक्ष पद को लेकर भी पहली बार ऐसा हो रहा है इतिहास में कि विपक्षी दल को ना मिले, बीजेपी का ही उपाध्यक्ष बनेगा विधानसभा का। लेकिन ये विंध्य क्षेत्र में जाने की जो बात आई, इसमें दो नाम आए निकलकर सामने। गिरीश गौतम वहां से सीनियर एमएलए हैं, केदारनाथ शुक्ला वहां से सीनियर एमएलए हैं।
दो चार वो
इन दो में से किसी एक नाम पर मोहर लग जाएगी और कब लग जाएगी ये भी बता दूं आपको, सूत्र जो बता रहे हैं उनके मुताबिक सूत्रों को बता कि फरवरी में पहले हफ्ते तक ये नाम का जो फाइनल होना है वो हो जाएगा।
एक शूट जाएगा बाहर। अभी शूटिंग किया कल किया बना कितने दिया आपने? तीन पैकेट तीन पैकेट दिए एक पाँच बजे दिया एक लाइव दिया दो अपलोड हो गए मतलब आप पैकेज दिया शूट तीन दो शूट एक शूट का आज करूँगा बाकी दो तीन शूट कल करेगा बाकी का शूट शाम तीन दे रहा आपको सारे शूट आके तीन बजे आपको छाप देंगे।
दरअसल इसको लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, संगठन मंत्री सुहास भगत और कहा जा रहा है जो प्रभारी हैं मध्य प्रदेश के पी मुरलीधर राव, उनके बीच में चर्चा हुई है और चर्चा के बाद इन नामों पर सहमति बनती हुई नजर आ रही है।
खत्म।
दरअसल काफी अरसे से इंतजार था कि विंध्य क्षेत्र से किसी एक बड़े नेता को विधानसभा अध्यक्ष का पद MP में दिया जा सकता है। अब इसके पीछे आप जाइए, क्योंकि मंत्रिमंडल का विस्तार हो चुका। मंत्रिमंडल को लेकर दो चीजें उठी। बीजेपी में बगावत के स्वर अजय विश्नोई ने उठाए थे। उन्होंने कहा था कि देखिए ना, पूरे प्रदेश में तमाम जगह से मंत्री बना दिए गए, लेकिन क्या महाकौशल और विंध्य के क्षेत्र के जो लोग हैं वो अब उड़ नहीं सकते, फड़फड़ाते रहेंगे। ये बात उठी थी बीजेपी के अंदर से। तो अब ये कहा जा रहा है कि संतुलन के लिहाज से शिवराज सिंह जो है इन दूर की रणनीति के हिसाब से चल रहे हैं और विंध्य क्षेत्र को यह पद दे दिया जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो ये अपने आप में विंध्य क्षेत्र के लिए बड़ी बात होगी कि तकरीबन मैं आपको बता दूं 16 या 17, हाँ 17 साल बाद लगभग ऐसा हुआ कि विंध्य से कोई विधानसभा अध्यक्ष बनेगा, क्योंकि विंध्य वो इलाका है जहां के विधानसभा अध्यक्ष जो थे, जहां से निकल के आने वाले MP के विधानसभा अध्यक्ष जिनका नाम सियासत में हमेशा लिया जाता है, वो है श्रीनाथ श्रीनिवास तिवारी। लंबे समय तक अध्यक्ष रहे, 10 साल तक अध्यक्ष रहे, 2003 से तक अध्यक्ष रहे, तिरानवे से तिरानवे से 2003 तक श्रीनिवास तिवारी विंध्य क्षेत्र से ताल्लुक रखते थे। तो अब अगर ऐसा होता है तो विंध्य क्षेत्र को मिलेगा प्रतिनिधित्व। तो अगर विधानसभा अध्यक्ष विंध्य क्षेत्र से आता है तो इस बीच जो विंध्य क्षेत्र को लेकर आवाज भी उठ रही है, पृथक प्रदेश करने की मांग भी वहां बीजेपी के विधायक उठा रहे हैं, उन तमाम स्थितियों के बीच में बीजेपी शक्ति संतुलन के लिहाज से विंध्य क्षेत्र को संतुलित कर सकती है इस समीकरण से। दूसरी चीज, लेकिन अगर ऐसा होता है तो फिर वो लोग, उनका क्या होगा, क्योंकि मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर भी अभी संगठन मंत्री और मुख्यमंत्री तमाम लोगों के बीच में चर्चा होनी है कि अभी मंत्रिमंडल के जो नाम रह गए हैं फाइनल, उनको फाइनल करना। उसमें से आप सोचिए कि विंध्य क्षेत्र में शिवराज सिंह चौहान के करीबी माने जाने वाले राजेंद्र शुक्ला हैं। राजेंद्र शुक्ला अगर विंध्य क्षेत्र से विधानसभा अध्यक्ष दे दिया जाता है तो क्या राजेंद्र शुक्ला मंत्री बन पाएंगे? यह भी सोचने वाली बात होगी। लेकिन इस बीच में चूंकि पार्टी को संतुलन भी करना है, तो संतुलन के लिहाज से अगर ये बड़ा पद विधानसभा अध्यक्ष का विंध्य क्षेत्र को दिया जाता है तो इससे पार्टी दूर तक की रणनीति साध रही है। अब दूर तक की रणनीति साधने के बाद अब आएगी मंत्रिमंडल के विस्तार की फिर से बात, तो क्या विंध्य क्षेत्र को वाकई में प्रतिनिधित्व मिल पाएगा?
ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि विधानसभा अध्यक्ष को लेकर बहुत समय से ये स्थिति है। फिलहाल प्रोटेम स्पीकर के तौर पर रामेश्वर शर्मा काम संभाल रहे हैं, लेकिन इस बीच चूंकि पार्टी के अंदर सहमति बन रही है तो अब देखने वाली बात होगी विंध्य क्षेत्र को यह पद मिलता है या नहीं। आप देखते रहिए MP tak.